हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायरिश फॉर्मेशन में नजर आ रही है। काफी हार्डवर्किंग टाइप की नेचर इनकी रहने वाली है और फिंगर्स इनकी काफी थिक हैं और बहुत सारी सीधी खड़ी रेखाएं इनकी फिंगर्स के ऊपर मौजूद हैं। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा यहां पर कुछ इस तरह की बारीक रेखाएं आप देख सकते हैं लगभग इनके सभी फैलेंजेस के ऊपर मौजूद हैं, जो एक फ्रेंडली टाइप की नेचर को शो कर रही हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर आप थिकनेस चेक कर सकते हैं कि फिंगर्स की काफी अच्छी है। थिक फिंगर्स यहाँ पर इंडिकेट करती हैं काफी अच्छी एनर्जी और स्टैमिना को। अगर हम लेंथ की बात करें तो आप देख सकते हैं लेंथ वाइज यहाँ पर इनकी गुरु फिंगर और सूर्य फिंगर की लेंथ जो लगभग एक समान है, जो यहाँ पर इंडिकेशन देती है काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज की और साथ ही साथ काफी अच्छी क्रिएटिविटी की भी। और थोड़ा सा झुकाव है यहाँ पर फिंगर्स का इनकी शनि फिंगर की तरफ, जो थोड़ी वैराग्य की भावना और आइसोलेशन की भावना को भी इंडिकेट करता है। और शनि फिंगर ओवरऑल काफी अच्छी लंबाई में है, जो यहाँ पर शो करती हैं हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को भी। और आप देख सकते हैं इनकी मरकरी फिंगर को, मरकरी फिंगर की लेंथ अच्छी है, जिस वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स इनके अच्छे रहने वाले हैं। लेकिन इनकी मरकरी फिंगर यहाँ पर थोड़ी सी लो सेट होती हुई भी नजर आ रही है, जिस वजह से थोड़ी सी इंट्रोवर्ट और शाई नेचर रहने के चांसेस भी रहेंगे। ओवरऑल फिंगर्स काफी सटी हुई हैं आपस में, जो यहाँ पर एक सोबर पर्सनालिटी को शो कर रही हैं। काफी फ्रेंडली और मिलनसार पर्सनालिटी इनकी लाइफ में रहने वाली है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम लाइंस को भी चेक करेंगे। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं, कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनका गुरु, शनि और सूर्य तीनों माउंट साइज सेट हैं और मरकरी माउंट हल्का लो सेट हो रहा है, बहुत ज्यादा लो सेट इसको हम नहीं कह सकते। और मरकरी माउंट ओवरऑल अगर देखा जाए तो काफी उभरा हुआ माउंट है, जिस वजह से अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स रहेंगे। और अगर मरकरी रेखा की बात की जाए तो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग मरकरी लाइन मुझे यहाँ पर नजर नहीं आ रही। आप देख सकते हैं यहां से शुरू होती एक रेखा और कुछ लगभग इस तरह की फॉर्मेशन में इनके हाथ में मरकरी लाइन नजर आ रही है, जो एक स्ट्रॉन्ग लाइन होने की बजाय बीच में से एक लाइन से कटती हुई नजर आ रही है। मरकरी लाइन का इस तरह की फॉर्मेशन में होना डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स को बढ़ाता है। ऐसे व्यक्ति को लाइफ में डाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है और ओवरऑल बिजनेस एक्यूमेन स्ट्रांग रहता है अगर मरकरी लाइन हाथ में मौजूद हो।
और यहाँ पर हम देख सकते हैं इनके सूर्य माउंट को, सूर्य माउंट यहाँ पर थोड़ा सा दबता हुआ नजर आ रहा है, बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग सूर्य रेखा यहाँ पर नहीं दिखाई दे रही। आपको क्लोजअप में दिखाना चाहूंगा। आप देख सकते हैं सूर्य रेखा की फॉर्मेशन यहाँ पर बहुत सारी बारीक रेखाओं से हो रही है और सूर्य रेखा अगर कुछ इस तरह से वेवी लाइन से बन रही हो तो यह नेम एंड फेम मिलने में थोड़ी सी अड़चने पैदा करती है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की फॉर्मेशन इनके सूर्य माउंट के ऊपर मुझे नजर आ रही है। बहुत स्ट्रॉन्ग सूर्य रेखा नहीं है, जिस वजह से नेम एंड फेम मिलने में अड़चने रहेंगी। यश की प्राप्ति व्यक्ति को मुश्किल से होती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए बहुत काम करता है, लेकिन बदले में रिवर्ट में वैसी उनको नहीं मिल पाती जो यश और मान सम्मान इनको मिलना चाहिए, वो जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं वो व्यक्ति को नहीं मिल पाती जब सूर्य रेखा कमजोर हो। आगे देखते हैं शनि माउंट को, तो यहां पर आप देख सकते हैं शनि माउंट यहां पर एवरेज है, ना ही बहुत ज्यादा दबता हुआ ना ही बहुत ज्यादा उभरा हुआ, लेकिन शनि रेखा इनके हाथ में काफी स्ट्रांग है, जिसकी वजह से लाइफ में काफी अच्छे कंफर्ट्स रहेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर शनि रेखा इस एरिया से शुरू होती हुई कुछ इस तरह की इनकी शनि रेखा लगभग शनि माउंट तक पहुंचती हुई थोड़ी सी ओवरलैपिंग यहाँ पर होती हुई और एक साथ साथ असिस्टेंट लाइन भी यहाँ पर चलती हुई कुछ इस तरह की एक रेखा और इनके हाथ में चल रही है। शनि रेखा यहाँ पर डबल होना बहुत अच्छी चीज है, ऐसे व्यक्ति की लाइफ में कंफर्ट्स रहती हैं और धन की कमी लाइफ में नहीं होती। कुछ रेखाएं जो शनि रेखा को क्रॉस करती हैं उनकी वजह से कुछ माइनर इश्यूज आ सकते हैं, जैसे आप देख सकते हैं जो स्ट्रेस लाइंस कहलाती हैं, कुछ ऐसी रेखाएं जो यहाँ पर इनकी शनि रेखा तक पहुंच रही हैं और कहीं ना कहीं इस रेखा को थोड़ी सी डिस्टर्बेंस दे रही हैं। यह रेखाएं समय समय पर ऑन एंड ऑफ थोड़ी बहुत दिक्कतें इन्हें फाइनेंसेस में दे सकती हैं। अदरवाइज अगर देखा जाए तो एक कंप्लीट शनि रेखा का होना व्यक्ति को लाइफ में हर तरह की कंफर्ट्स जरूर देता है। आगे देख सकते हैं इनके माउंट ऑफ जुपिटर को, यानी कि गुरु माउंट, तो यहाँ पर आपको नजर आएगा एक उभरा हुआ और स्ट्रॉन्ग बृहस्पति माउंट। बृहस्पति माउंट का उभरा हुआ होना और स्ट्रॉन्ग होना व्यक्ति को लाइफ में हर तरह के सुख देता है, धन देता है और यही माउंट है जो नॉलेज के लिए भी जाना जाता है। तो गुरु माउंट का स्ट्रॉन्ग होना इन्हें नॉलेजेबल बनाएगा और फैमिली के सुख हैं वो भी बृहस्पति की वजह से मिलते हैं। तो यहाँ पर ये सब चीजें और लीडरशिप क्वालिटीज भी बृहस्पति माउंट के स्ट्रांग होने से व्यक्ति के भीतर भरपूर रहती हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोग्रेस लाइन मौजूद है जो यहाँ से नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ती हुई इस तरह की सीधी खड़ी रेखाएं लाइफ लाइन से या माइंड की लाइन से शुरू होकर ऊपर की तरफ बढ़ती हों तो यह प्रोग्रेस लाइंस कहलाती हैं। तो अच्छी प्रोग्रेस लाइफ में रहेगी। बेशक कुछ माइनर डिस्टर्बेंसेस आ सकते हैं, राहु रेखाएँ काफी ज्यादा हैं इनके हाथ में, जिस वजह से माइनर हेल्थ इश्यूज और फाइनेंस से रिलेटेड इश्यूज का भी इन्हें सामना करना पड़ेगा। लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो इस माउंट के प्रोमिनेंट होने से ही लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस बनी रहती है। चलिए आगे देखते हैं मेजर लाइंस को। तो आप देख सकते हैं इनकी हार्ट की लाइन यहाँ पर कुछ इस तरह की ब्रांचेस के साथ चलती हुई रोमांटिक टाइप की पर्सनैलिटी रहेगी और केयरिंग नेचर रहेगी, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं हार्ट की लाइन ऊपर की तरफ कर्व लेकर चल रही है और एक विष्णु सिंबल यहाँ पर क्रिएट हो रहा है इनकी हार्ट की लाइन पर। विष्णु सिंबल जिनके भी हाथ पर बनता है वो व्यक्ति काफी भाग्यशाली होते हैं, क्योंकि यह चिन्ह जो है प्रोग्रेस को दर्शाता है और इस तरह का चिन्ह होने से व्यक्ति अपनी लाइफ में बहुत प्रोग्रेस करता है। लेकिन एक चीज का ध्यान रखना पड़ता है कि ऐसे व्यक्ति को कभी भी किसी गलत तरीके से पैसा नहीं कमाना चाहिए जिनके हाथ पर यह चिन्ह बनता हो, क्योंकि यह बहुत ही ऑस्पिशियस चिन्ह है। और अगर ऐसा व्यक्ति जिनके हाथ पर विष्णु चिन्ह बनता है कोई भी अनफेयर मीन यूज करता है पैसा कमाने के लिए, तो लाइफ में उन्नति की वजह अब उन्नति शुरू हो जाती है, प्रोग्रेस जो होनी अब बंद हो जाती है। तो ध्यान रखना पड़ता है ऐसे व्यक्ति को जिनके हाथ पर विष्णु चिन्ह हो कि गलत वे ना यूज करें और सही रास्ते से ही पैसा कमाएँ, तो लाइफ में खूब तरक्की होती रहेगी। उसके अलावा आप देख सकते हैं आइलैंड का चिन्ह यहाँ पर बनता हुआ जो हेल्थ के लिए ज्यादा अच्छा नहीं है। आ, कुछ इस तरह का यव का चिन्ह इनके हार्ट की लाइन पे बनता हुआ हार्ट हेल्थ के लिए थोड़ी सी रुकावट रहती है, जो लगभग यहाँ पर 55 के आसपास 50 प्लस की एज में कुछ दिक्कतें नहीं दे सकता है। 50 से लेकर 60 की एज में यह थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक रह सकता है, क्योंकि आइलैंड का चिन्ह जब भी किसी लाइन पे बनता है उस लाइन की जो एनर्जी फ्लो है वो वीक हो जाती है और उस लाइन से संबंधित जो भी चीजें हैं उनमें दिक्कतें आ सकती हैं। तो अपने हार्ट की हेल्थ का इन्हें खास ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक चिन्ह जो है यह दिखाई दे रहा है। ओवरऑल कोई मेजर इशू यहाँ पर नजर नहीं आ रहा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं माइंड लाइन को, काफी स्ट्रॉन्ग माइंड लाइन, और इसी लाइन से निकलकर एक ब्रांच का नीचे की तरफ बढ़ना जो इन्हें काफी स्ट्रॉन्ग इमेजिनेशंस दे सकता है। यहाँ से आप देख सकते हैं इस तरह की एक रेखा का नीचे की तरफ बढ़ना, यह जो नीचे वाली ब्रांच है यह व्यक्ति को इमेजिनेटिव बनाती है। ऐसे व्यक्ति काफी ज्यादा कल्पनाएँ करते हैं, इमेजिनेशंस करते हैं। अब बात आती है इस लाइन के बेनिफिट्स की और नुकसान की। अगर किसी के हाथ में इस तरह का फोर्क बनता है तो ऐसे व्यक्ति को अपनी कोई ना कोई हॉबी जरूर रखनी चाहिए, चाहे वो पेंटिंग है, डांसिंग है, राइटिंग है, कुछ ना कुछ ऐसी चीज जिसमें क्रिएटिविटी का यूज हो। अदरवाइज ओवर इमेजिनेशन व्यक्ति को तनाव दे सकती है, डिप्रेशन जैसी प्रॉब्लम होने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि इनका चंद्र एरिया भी थोड़ा सा कमजोर लग रहा है। आप देख सकते हैं मून एरिया के ऊपर काफी सारी आड़ी रेखाएँ जो एंग्जाइटी को बढ़ाती हैं। आप देख सकते हैं, आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा।
कुछ इस तरह की जो रेखाएँ हैं, जो आड़ी रेखाएँ रहती हैं चंद्र एरिया के ऊपर, यह ट्रैवलिंग को भी बढ़ाती हैं और साथ ही साथ ऐसी आड़ी रेखाएँ होने से व्यक्ति को किसी न किसी तरह की एडिक्शन होने की, किसी मेडिसिन की एडिक्शन होने की या किसी और तरह की एडिक्शन होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो मून है, चंद्र एरिया है, वो कमजोर हो रहा है। चंद्र जो है हमारे मन का कारक है और जब मन ही कमजोर रहेगा तो दिक्कतें आ सकती हैं। तो साथ साथ यहाँ पर यह रेखा इनकी इमेजिनेशंस को बढ़ा रही है, तो जितनी ज्यादा इमेजिनेशन ये करेंगे उतनी ज्यादा दिक्कतें आ सकती हैं। तभी इसीलिए कहा जाता है कि अगर किसी के हाथ में ऐसी ओवर इमेजिनेशन की लाइन हो तो उस व्यक्ति को अपनी इमेजिनेशन को चैनलाइज करना चाहिए, किसी ना किसी क्रिएटिव चीज को करना चाहिए, कोई हॉबी ज्वाइन करनी चाहिए ताकि वो इमेजिनेशन जो है चैनलाइज हो सके। ओवरऑल माइंड शार्प रहेगा, कोई भी मेजर प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर। लाइफ लाइन को देखा जाए तो लाइफ लाइन यहाँ पर काफी स्ट्रांग है। आप देख सकते हैं इस तरह की लाइफ लाइन थोड़ा सा बाहर की तरफ निकलती हुई और इस एरिया में आकर फिश का चिन्ह क्रिएट होता हुआ, इस तरह का जो फिश का चिन्ह बनता है केतु एरिया के आसपास, यह व्यक्ति को फॉरेन ट्रैवल्स देता है। विदेश यात्राओं के साथ साथ ऐसा व्यक्ति अचानक धन लाभ भी पाता है। कई बार इनहेरिटेड प्रॉपर्टी मिलती है या कहीं ना कहीं से सडन वेल्थ गेन होने के जो चांसेस हैं वो काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं जब इस तरह का चिन्ह हाथ में मौजूद हो। अगर लाइफ लाइन की लंबाई को देखा जाए तो आप देख सकते हैं काफी अच्छी लंबाई में 80 के आसपास की लाइफ को यह रेखा इंडिकेट करती है। और उसके साथ साथ आप देख सकते हैं कुछ ऐसी रेखाएँ जो यहाँ पर इनकी लाइफ लाइन को भी डिस्टर्ब कर रही हैं, जो माइनर प्रॉब्लम्स यहाँ पर स्ट्रेस देती हुई लाइंस, या यानी हम स्ट्रेस लाइंस कहते हैं, राहु रेखाएँ भी कहते हैं, तो कुछ स्ट्रेस भी लाइफ में है मिडिल एज तक। उसके बाद आप देख सकते हैं प्रोग्रेस लाइंस अगर देखी जाए तो काफी अच्छी हैं इनके हाथ में। यह सभी जो अपवर्ड जाने वाली रेखाएँ हैं यह मिडिल एज के बाद काफी अच्छी प्रोग्रेस को इंडिकेट कर रही हैं, लाइफ में काफी प्रोग्रेस भी इनके रहने वाली है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं स्ट्रॉन्ग मार्स लाइंस हैं, जो इस तरह की रेखाएँ रहती हैं जो लाइफलाइन के अंदर, यह हमारी हेल्थ को सपोर्ट करती हैं, एनर्जी लेवल को बढ़ाती हैं और इस तरह की मार्स लाइंस होने की वजह से व्यक्ति अपनी लाइफ में काफी अच्छी प्रॉपर्टी भी अर्जित कर लेता है। उसके अलावा आप देख सकते हैं वरी लाइंस मौजूद हैं यहाँ पर। इनके चंद्र एरिया को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। शुक्र एरिया की बात की जाए तो यहाँ पर काफी सारी बारीक लाइंस हैं जो बेवजह की वरीज व्यक्ति को देती हैं और फैमिली की तरफ से वरीज जो हैं व्यक्ति की लाइफ में बनी रहती हैं। तो यह कोई वरी लाइन इनकी इनको नुकसान नहीं कर रही, क्योंकि कोई भी वरी लाइन इनकी लाइफ लाइन को क्रॉस नहीं कर रही, तो ज्यादा चिंता इन्हें नहीं करनी चाहिए, क्योंकि यही चिंताएँ जो हैं इनके लिए लाइफ में तनाव, डिप्रेशन जैसी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकती हैं।
तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।